ग्यान मंत्राहूम रेमिडीज में आप सभी लोगों का स्वागत है आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अब की बार शारदिय नवरात्री के शुरुआत 15 अक्टूबर 2023 को हो रही है वहीं इसके ठीक शुरू होने से पहले एक दिन यानी 14 अक्टूबर को सूरे ग्रेंड भी लगने जा रहा है 14 अक्टूबर को सूरे ग्रेंड रात 8.34 मिनट से शुरू होगा और 15 अक्टूबर की रात 2.35 मिनट पे समाप्त होगा ऐसे में शारादिय नवरात्री की शुरुवात सूरे ग्रेंड के साये में होने जा रही है धार्मिक माननेताओं के अनुसार जहां नवरात्री को बहुत पावन माना जाता है वहीं ग्रेंड की गटना को शुब नहीं माना जाता इस वज़ा से कई लोगों के मन में यह भी बैह हुआ है कि सूरे ग्रेंड का प्रभाव नवरात्री की पूजा पर भी होगा तो चलिए जानते हैं साल के आखरी सूरे ग्रेंड का नवरात्री की पूजा पर क्या प्रभाव होगा और घट स्थापना की विधी किस प्रकार होगी वैसे तो शारादी नवरात्री की शुरुआत 14 अक्टूबर 2023 शनिवार को रात 11 बच के 24 मिनट से होने जा रही है इस समय सूरे ग्रेंड भी लगा होगा लेकिन फिर भी जोतिशों की माने तो उनके अनुसार सूरे ग्रेंड का नवरात्री की पूजा पर कोई असर नहीं पड़ेगा क्योंकि नवरात्री में घट इस्थापना का मैत्व होता है और इस दिन घट इस्थापना सूरे ग्रेंड के समाप्त होने के कुछ गंटों के बाद होगा अगर हम बात करें कलश इस्थापना के शुम मूरत की तो कलश इस्थापना यानि घट इस्थापना के शुम मूरत 15 अक्टूबर को 11.38 मिनट पे सुबह से लेकर 12.23 मिनट तक का है ऐसे में शारादिय नवरात्री में कलश इस्थापना के लिए आपके पास कुल मिलाके 45 मिनट का समय है अगर हम घट इस्थापने के समय कुछ खास बातों की बात करें तो वहाँ खास बाते कुछ इस प्रकार है सबसे पहले सूर्ग्रेंड के दोरान आज पास का बातावरन दूशित हो जाता है इसलिए घट इस्थापना से पहले आपको कुछ बाते दिहान रखनी चाहिए यानि सूर्ग्रेंड खतम होने के बाद घट इस्थापना से पहले पूरे घर में गंगाजल का छिड़काफ करें फिर इसनान आदी से निवर्थ होने के बाद तुलसी के पौधे पर भी गंगाजल छिड़कें इसके अलावा इस दिन तिल और चने की डाल का दान करें इसके बाद इस दिन विधी विदान से घट इस्थापना करें क्योंकि सूर्ग्रेंड के साई में हो रही शारिद्रीय नवरातरी की शुरुवात होने जा रही है कलश इस्थापना की विधी की बात करें तो शारदी नवरात्रे के पहले दिन सुबह उटके स्नानादी से निवरित होने के बाद साफ वस्तर पहने फिर मंदर की साफ सफाई करें गंगा जल छिड़कें इसके बाद लाल कपड़ा बिछा कर उस पर थोड़े चाबल रखें मि सुपारी, सिक्का और अक्षद डालें एक नारियल पर चुनरी लपेट कर कलावे से बांधें और इस नारियल को कलश के उपर रखते ही माजगदंबा का आवाहन करें फिर दीप प्रजलित करने के बाद कलश की आप पूजा कर सकते हैं बाकी हम इसके बारे में और भी चाहते हैं तो हमारा चैनल ग्यान मंत्रा हूं रेमिडी सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद